KHARGONE कोतवाली क्षेत्र की आनंद नगर बस्ती में हो रही गांजा बिक्री का विरोध करना एक महिला और उसकी दो बेटियों को जान जोखिम में डालने के जैसा साबित हुआ है। कथित तौर पर गांजा बेच रहे युवकों ने महिलाओं को पहले बस्ती में पीटा। इसके बाद जब महिला और युवतियां थाने पर रिपोर्ट दर्ज कराने निकली तो राधा वल्लभ मार्केट में फिर सरे राह पिटाई कर दी। दो बार अलग अलग जगह हुई पिटाई से महिला और उसकी बेटियों को गंभीर चोटें आई हैं। तीनों का उपचार जिला अस्पताल में चल रहा है। जिला अस्पताल में उपचाररत संगूबाई ने बताया कि वह विधवा महिला होकर अपनी बेटी पलक, अदिति और बेटे कृष्णा के साथ घर पर ही थी। दोपहर करीब दो बजे आनंद नगर में मेरे घर के सामने विकास, गोलू, कान्हा गांजा बेच रहे थे। जब इन्हें टोका तो वह अभद्रता करने लगे। इस पर मैंने वीडियो बनाने का प्रयास किया तो वे अपने घर गए और माता पिता सहित परिचितों को बुला लाए। इसके बाद इन तीनों के साथ ही शिवा, चेतन, कैलाश, सचिन सहित महिलाओं ने भी हमारे साथ मारपीट की। इसके बाद जब हम ऑटो में बैठकर रिपोर्ट लिखवाने थाने आ रहे थे तो राधा वल्लभ मार्केट में ऑटो रोककर फिर से मारपीट की। पत्थर मारने से हम तीनों के सिर में चोट आई है। इन्होंने मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल किया है। इस मारपीट में संगूबाई की मां लच्छीबाई को भी बीच बचाव करने में चोट आई है। इस घटना के बाद पुलिस महकमे में भी हड़कंप मच गया है। आला अफसरों सहित पुलिसकर्मी राधा वल्लभ सहित जिला अस्पताल पहुंचे और जांच पड़ताल शुरू की है। महिलाओं के साथ हो रही मारपीट के दौरान राधा वल्लभ मार्केट स्थित पुलिस चौकी भी बंद थी।
आनंद नगर में इनका विवाद हो गया था कुछ, उसी बात को लेकर लड़कियां थाने पर रिपोर्ट करने आ रही थी, तो उनको रिपोर्ट नहीं करने आने के संबंध में रोका, उनके साथ मारपीट करी इन लोगों ने।
इन लोगों ने मारा था।
ये चेतन है, शिवा है।
सर, ये गांजे का मामला आ रहा है, गांजे के वीडियो बने थे तो इसलिए उनको मारा।
अभी मेरे पास इस संबंध में कोई जानकारी नहीं है, जैसे भी वो फरियादी बोलेंगे उसी रिपोर्ट लिखी जाएगी।
क्या कार्रवाई कर रहे हैं?
अभी एफ I R ले रहे हैं।
हमारे घर के सामने गोलू परमार्थ और कान्हा परमार्थ और विकास विकास संतोष के पिता का नाम संतोष पगारे, संतोष पगारे का बेटा विकास पगारे और चेतन, और दो चेतन नाम के लड़के थे। ऐसे करके बेबी बाई और रेखा बाई, ये सब के सब हमने उनको बोला कि तुम्हारे लड़के गांजा बेच रहे हैं, तो बोले कि कहाँ है गांजा, कहाँ बेच रहे हो, तो खड़े सबके सब गांजा बेच रहे थे कि चेतन और गोलू, गोलू परमार्थ, कान्हा परमार्थ और विकास पिता संतोष हौसीलाल। और हमने उनको बोला, चेतन को बोला कि तू गांजा क्यों बेच रहा है, हम तेरी वीडियो बनाएंगे, पुलिस में देंगे। तो उनकी माता उनको बुला लाए, उनकी बहन माँ उनको बुला लाए। और आनंद नगर में मेरी दो लड़की, उनको पलक को और अदिति को और मेरे लड़के कृष्णा को संतोष पगारे ने, उसके लड़के विकास पगारे ने और गोलू परमार्थ ने और कान्हा परमार्थ ने, चेतन ने और दो चेतन नाम के लड़के थे, सुनीता बाई, अनीता बाई, बेबी बाई, सभी ने मारा हमको, पंचायती मार मारा, ईंट पत्थर से मारा, राधा वल्लभ में भी मारा। मैं विधवा महिला हूँ, मेरा पति नहीं है, चार बच्चे हैं, अकेली मजदूरी करती हूँ, हमको किसी ने नहीं बचाया। हमने गांजे का विरोध करा। मेरी बेटी उनको, मेरी बेटी उन ग्यारह ग्यारहवीं पढ़ती है, पलक ग्यारहवीं की पढ़ाई कर रही है, आदित्य दसवीं की पढ़ाई करती है, कृष्णा नौवीं में पास हुआ।
NIMAD की पल पल की खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चैनल DIGIANA NEWS NIMAD को सब्सक्राइब जरूर करें।